हाँ नमस्कार दोस्तों अब हम बात करेंगे पैथोलोजी की बात करेंगे पैथोलोजी में जिसको आपन रोग नीदान बोलते हैं रोग नीदान जी हाँ तो फिलाल जो आपन इसमें बात कर रहे हैं वो आपन पैथोलोजी की बात कर रहे हैं इंदे सेंस आपन मोडन की बात क जो बेसिक पैथलोजी है वो अपन इसके अंदर देखेंगे जी हाँ इसके डिस्क्रिप्शन में इसकी नोट्स भी प्रवाइड कर रहा दे जाएंगी तो आप नोट्स वहां से ले ले लेना क्योंकि अब जो वीडियो में जो नोट्स पॉसिबल नहीं है बाकि आप एक कोप प्रवाइड लेके रखा करें साथ-साथ थोड़ा-थोड़ा लिखते रहा करने ताकि वह रिविजन करने में काम आए जी हां तो अब भी स्टार्ट करते हैं अपन सबसे पहले बेसिक पैथलोजी देखेंगे पैथलोजी में सबसे पहले डेफिनेशन की बात करते हैं अब definition की बात करते हैं जी हाँ इसमें क्या है कि pathology pathology इसमें आप भी देखते हैं books में भी आपको इसली मिल जाता है कि ये दो सब्दों से बनती है एक तो pathos हो गया एक logos हो गया logos का मतलब science होता है pathos का मतलब होता है suffering होता है suffering का मतलब कुछ लोग क्या समझते है बीमार होना suffering नहीं होता suffering मतलब होता है पीडा पीडा होता है suffer मतलब पीडा होना इसका मतलब ये नहीं है कि cell dead हो गई suffering in the sense किसी भी cell को अपने cell की पीडा हो सकता है cell किसी situation से गुजर रही हो सकता है किसी high temperature, high pressure इस परकार की पीडाओं से गुजर रही है, और लोगस मतलब होती है, साइन्स, तो इसकी पीडा की जो साइन्स है, उसकी अपने स्टेडी करते हैं, इसको अपन क्या बोलते हैं, पैथलोजिय बोलते हैं, जिया ज़रूर हम डेफिनेशन भी इसकी देखेंगे, यह यह तो हो पैथो और लोगस का मतलब, अब इसकी डेफिनेशन के अपने बात करते हैं, तो इसकी क्या रहेगी, इस्टेडी ओफ, किस दीज की इस्टेडी, इस्ट्रक्टरल अफंच्ट्रल अब्नोर्न मेल्टी इस, structural and functional abnormalities structural and functional सरंचनात्मक और कार्यात्मक abnormality किसीज की सेल की या फिर abnormality at the level of level of cell tissue and organ organ तक तब बड़े लेवल तक अपन सोटे से सुरू करते हैं सेल की structural functional भी कर सकते हैं tissue की बात कर सकते हैं organ की बात कर सकते हैं यहां तक की पूरे system की भी बात कर सकते हैं system का मतलब क्या होता है जैसे respiratory system के अपन बात कर रहे हैं फिर circulatory में बात करने तो circulatory system की अगर हम बात करते हैं तो पूरा heart से लेकर के जहां जहां बलड़ जाया रहा है arteries, when, सबके network की पूरी बात करते हैं तो यहां तक की उसकी structure functional system की अपन बात कर सकते हैं इसके अंदर इसको अपन क्या बोलते हैं पैथलोजी बोलते हैं तो यह आप definition की रूप में इस्तेमाल कर सकते हो जी हां इसके बाद आप कुछ books में सब्द देखते हो हम उनकी जरूर बात करेंगे एक पैथलोजी के लिए सब्द आता है कि पैथलोजी इज ब्रिज बिट्विन ब्रिज बिट्विन किस चीज में ब्रिज मतलब हो गया एक connecting link है connection है किस चीज के बीच में connection है clinical practice and basic science मतलब जो basic science है फिर science के अकनम बात करें और clinical practice के बात करें इसके बीच में ये एक connection बना रही है तो ये कि इसका क्या मतलब होता है अपने इसके बात करते हैं कि मान लो आप practice कर रहे हैं तो practice में अपने को क्या होता है इससे अपनी तीसरी definition निकल के आती है या फिर दूसरी मान सकते हैं अपने एक बात की है कि इस ट्रक्शल और फंक्शनल जो अबनोर्मल्टीज हैं उसकी study को अपन पैथोलोजी बोल रहे हैं इसके बाद ये bridge बना रही है clinical practice और basic science के मद्धे जो है connection बना रही है bridge बना रही है तो इसको हम कैसी समझ सकते हैं किस प्रकार से bridge बना रहे है तो इसके लिए हमें एक चीज़ और देखेंगे उसके बाद ये समझ में आता है कि pathology क्या चीज़ होती है कि सबसे पहले अपन pathology की बात करते हैं तो pathology के symptom देखते हैं symptom in the sense लक्षण होते हैं और science होते हैं चिन इसकी अपने चरक में देखे होंगे symptom और science चिन और लक्षणों के बीच में जो आते हैं क्या difference होता है यह किस प्रकार से एक हैं चिकित सको जरूरी होती है इनका knowledge तीसरी चीज़ है science and etiology etiology, etiology term होता है इसका मतलब होता है etiology का मतलब हो सकता है आपको पता होगा etiology का मतलब होता है cause of disease cause of disease होता है etiology का मतलब कि disease का क्या कारण है disease होने का तो एक तो यह term होता है pathology कि मैं अपन ये चीज़ जुरूर पढ़ते हैं symptoms पढ़ते हैं science पढ़ते हैं etiology mainly component होता है pathology में पहला component होता है etiology दूसरा होता है कि macroscopic and microscopic changes of disease macroscopic and microscopic changes of disease जी हां इसका क्या मतलब होता है कि macroscopic का मतलब बड़े लेवल पे macroscopic मतलब सोटे लेवल पर जिसके अंदर अपने को microscope से देखा जाए मान लोग इसी वेक्ति को cancer हो रही है cancer in the sense नियो प्लाजम इस पेज़ वह वापिस आएंगे यहां पर समझते हैं अपन बात करते हैं macroscopic की और बात कर रहे हैं macroscopic की मान लोग किसी वेक्ति को cancer हो रही है cancer in the sense नियो प्लाजम होता है नियो प्लास्टिक नियो प्लास्टिक सिच्विसन आती है जिसमें अपन बात करते हैं cancer की जो cancer में जो है नियो प्लास्टिक सिच्विसन आती है जो cells की जो growth होती है वो uncontrollably जो है बिना control के बढ़ने लग जाती है तो इसमें सबसे पहले macroscopic की बात करते हैं या फिर चलो macroscopic की बात करते हैं कि एक ऐसी situation आती है कि जिसमें initially initially cell की जो growth चुरू होती है initially growth होती है cell की अब initial growth का मतलब अपन क्या समझ सकते हैं कि बहुत कुछ cell बन रही है करन इवन पांच से दस cell जो ऐसी हुई है जो कि uncontrollably जो है वो divide होनी शुरू हो गई है तो यह अपन देखनी पाएंगे नेकडाइस की अगर हम बात करें या फिर हम देखने हैं कल को मालो यही cell जो है highly oil पे divide हो रही है काफी दिनों बाद एक टमर बन जाता है वहां पे बहुत ज्यादा cell हो जाती है और टमर फोर्मेशन हो जाती है गांट बन जाती है वहां पे तो वह अपने को externally अपन फील कर सकते हैं देख सकते हैं कि यह एक बाहर से डिख सकती है अपने को बिना किसी इंस्टुमेंट के help से तो इसको अपन खुरिमा आता है कि एक है कि और कि का है सेल्ुलर चेंजेज और सब चैन्जेज इनकी भी अपन स्टुडी करते हैं सैयल्ूलर चेंजेज सब सेलूलर चैंजेज इसकी भी अपन इस्टेडी कर रहे हैं कि सेलूलर चैंजेज यह इंट्रलिंक्ट होते हैं एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं सेलूलर चैंजेज के अपन बात करते हैं कि सेल के अंदर कौन से चैंज आ रहे हैं सेल के अंदर जो कंपोनेंट उनकी बात करें माइट्रो कौनिटरी हैं के मात्रा बड़ रही है या फिर उसकी सेल डेम़िज होई नुकलियस जो बैमेज हो रहा है ने यह बाते हो वह भी सबसेलुड चैंजेज इस पर कार के पर्वरतन आ रहे हैं सेल के अंदर इनकी स्टेडिय को आपन पैतलोजि बोलते हैं ठीक है तो इसमें आपन बात कर रहे थे, इससे पहले आपन बात कर रहे थे कि bridge between clinical practice and basic science होता है, तो आपन बात कर रहे हैं, प्रेक्टिस कर रहे हैं तो आपन सबसे पहले चीज क्या देखते हैं, कि sign और symptom देखते हैं उसके, अपने को तो यही चीज दिखेगी sign symptom या फिर आपन बात कर सकते हैं, इन से अपने को क्या पता दलता है, etiology का पता दलता है, क्या कारण है जिसकी वज़े से disease हो रही है, ठीक है, इसके बाद अपने etiology पता कर लिए, etiology जहां कहीं भी मिल रही है, वहां पे अपन या तो उसके changes देखेंगे, हो सकता है, अपने को microscopic level पे दिख जाए, कोई cell growth हो रही है, cell damage हो रही है, या फिर अगर नहीं दिखे तो अपने को उसके city scan वगरे, x-ray अपने करने को बोलते हैं, तो वह microscopic level पे change आ रहा है, और अगर directly अपने को पता चल रहा है, वह microscopic level पे change आ रहा है, उसके बाद अपन क्या करते हैं, next step यह आता है, कि वह change क्यों आ रहा है, कि cellular change हो रहा है, या फिर सब cellular level पे वह changes हो रहे हैं, तो इस परकार से जो है, यह link बना रही है, pathology, अपनी basic science के साथ, यह basic science हो और अपनी जो clinical practice कर रहे हैं, तो यह symptoms हो अगरे की help से कर रहे हैं, तो इस परकार से जो है, connection बन रहा है, जी हाँ, बिल्कुल आप समस्पाए होंगे, इसके बाद आपन आगे बाते करते हैं, कि pathology में और क्या, तो इसके बाद अपना pathology में यह रहता है कि दो परकार की होती है pathology, two types, two types होती है pathology, पहली होती है, general pathology, and second one is systemic pathology, दूसरी जो होती है, वो होती है, systemic pathology होती है, इसमें अपन क्या बाते कर रहे हैं, जनरल pathology में क्या होता है, कि अपन किसी भी एक particular कोई, confirm नहीं है कि हम किस चीज़ की बात होने को तो अपन बात करेंगे fundamental or structural changes है, तो अपन यहां पर बात कर सकते हैं, अपन cellular level पे जो changes की बात करते हैं, cellular level हो गया, या फिर tissue level हो गया, इस पे बात करते हैं, तो इसमें cellular मतलब अपने को पता नहीं है कि वो cell कौन से particular जगए की है, कौन सा particular organ है, तो यह तो हो गया, cellular level हो गया, कि कोई भी cell body की, कोई भी cell हो सकती है, टीशू हो सकती है, कोई इसी भी tissue हो सकती है body की, इस परकार के जो changes की बात करते हैं, इस परकार की cells की जो अपन उसकी pathology देखते हैं, etology वगरे चेक करते हैं, तो इसको तो अपन बोलते हैं, cellular, और दूसरी जगह पे अपन बात करते हैं, systemic pathology की, यह general pathology हो गई, जिसके अंदर अपन cellular tissue बात करते हैं, systemic pathology में अपन क्या करते हैं कि एक पूरे system विसे इसकी बात करते हैं, जैसे मान लो अपन circulatory system या फिर heart के बात करते हैं मान लो, इसके लावज लो pulmonary system की बात कर लेते हैं, lungs वगेर आ गए, तो अगर अपन particular की heart की cell अपने को पता है तो इसको अपन system बात करते हैं, जी हाँ, इसके बाद next अपन देखेंगे कि वो कौन कौन सी चीजे होती हैं जो एक अपने को pathology में किसी चीज की pathology study करने में, वो कौन सी चीजे हैं जो हमें जरूरी है, तो इसमें generally क्या होता है कि बहुत normal सी चीजे आपने जैसे कौन कौन से points होते हैं जिनके बारे में अपने पता होता है तो generally 5 points होते हैं , 5 points, five points घरारुके तक हम Сам जरूरी होती है एक cell की pathology जानने में , या फिर एक cell की जो pathology है उसको explain करने में जरूरी होती है आप देख पा रहे होंगे अभी मैं अभी बताना चाहूंगा आपको जैसे आयरवेद वालों की छोटी ची प्रोल्म रहती है कि वो यह देखते हैं कि pathology हिंदी में कहीं अगर हम modern की बात करें तो हिंदी में अपन पढ ले नो डाउट आपको नंबर मिल जाएंगे हिंदी में पढ़ने से भी पास भी हो जाओ गया लेकिन मेरा है मानना है कि pathology अगर आप बात करते हो कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जैसे pathology हो गया इसके अलावा दूसरा जो है अपना गाईनी हो गया फीडिया हो गया और भी है यह कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जिनको आप हो सके तो modernly पढ़ने की कोशिश की जाए आधुनिक तोर पे ही पढ़ने की कोशिश की जाए तो ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि अब आप संतुस्टी ले लोगी कि अपने को याद हो रहा है फिर अपन हिंदी में बढ़ रहे हैं लेकिन जाया तर ट्रम ऐसे होते हैं जो इंगलीज में तो वह सेमी रहते हैं बस उनको लिख हिंदी में तो इतना ही फ़रक रहता है तो मेरे मानना है कि आपको इंगलीज में पढ़ना चाहिए दूसरी बात यह जो सब्जेक्ट्स हैं जो इनके अपन यहां पर थोड़ी सी बाते कर रहे हैं इसमें फार्मिकलोजी वगरे इंकलूट कर सकते हैं यह जो सब्जेक्ट्स हैं इनमें क्या है कि यह यूपीस्ट्स अगर आप प्रिप्रेशन फोर यूपीस्ट्स करना चाहते हो तो उसके लिए काफी महत्वपन सब सब्सक्राइब करते हैं उनको टिपीकल लगे लेकिन सभी एई रहेगा आपके लिए जी हां बाते करते हैं फाइफ आसपक्ट्स और पैत्नों जिनकी हमें जरूरी है किसी सेल की यई गयां फोर बात करें पाटिए पैसपक्राइब को समझाना है इतियोलोजी होता है कोज ओफ डिजीज एक डिजीज हो रही है उसका कारण क्या है कोज ओफ डिजीज दूसरा जो है दूसरा पॉइंट पैथोजेनेसिस दूसरा पॉइंट है पैथोजिनेसिस पैथोजिनेसिस क्या होता है कि पैथोजिनेसिस होता है कि अपने को जो जहां पर अपना इंफेक्शन हो रहा है जबसे infection हुआ या फिर जबसे disease हो रही है तो उसका क्या क्या process रहा मान लो अपने को malaria हो रही है तो उसमें सबसे पहले अपने plasmodium का take हुआ उसके बाद वो liver में चला जाता है liver में उसकी growth हो रही है तो इस प्रकार से आगे किस प्रकार से का reproduction हो रहा है आगे किस प्रकार से gametocytes वगरे ट्रांसपर हो रहे हैं तो वो सारा जो जितना भी किस प्रकार अपने को fewer आ रहा है वो सारा जो कारिक्रम होता है वो pathogenesis के अंदर में आता है तो इसको अपन क्या बोलेंगे mechanism mechanism बोलेंगे mechanism of disease इस प्रकार से disease हो रही है इस चीज़ को अपन पैथोजिनेस बोलेंगे थर्ड पॉइंट अपने आता है आप मौर्फोलोजिकल चेंज आप मौर्फोलोजिकल चेंजेज हो रहे हैं मानलो उसके जैसे अपन मलेरिया लेके चल रहे थे और भी कुछ अपन ले सकते हैं हो सकता है हिपेटो मीगेली हो जाए इस केस में मलेरिया कि अब बात करें ज्यादा आरवी सी डेड़ हो रही हो या फिर इस प्रकार से कहां पर मौर्फोलोजिकली कहां चेंज आ रहा है तो वह चीज़ अपन देखेंगे नेक्स्ट इसके बाद थर्ड पॉइंट इस फोर्स पॉइंट अपन बात करते हैं जी यहां फोर्स पॉइंट के अपन बात करते हैं कि भंक्सनल और मौलिकुलर अल्ट्रेशन यह पॉइंट उतना वो नहीं है लेकिन समझना जरूरी है कि कभी कभी ओधा कुस्ट इस बात करते हैं कि कभी आपन बात करते हैं इसमें क्या होता है मौल्ट अल्ट्रेशन मतलब गुठामीं वगेरर जो अमीन इसीर संगी पोजिशन हो जाती है ऑपने को पता होना चीए कि यह function पे किस परकार से ऐफेक्ट आ रहा है function किस परकार से इन्क्रीज और डिक्रीज हो रहे हैं sales की, जी हां, next अपन बात करते हैं पांचोंट पॉइंट की अपन फिफ्ट पॉइंट अपन देख रहे हैं, wegwood investment में क्या होना था है कि sign and symptoms अपने खुवश्य है कि के सांश सब्सक्राइब कर ठाए है कि desire अब मले Capitol पले केAlq जा सजए मालियन अब कि आपको मेलेरीा हो रहा है तो नॉर्मल पेसेंट पारres तो यह पताएगा फियूर हो रहा है उसको नहीं पताएगी कौन से फियूर है फियूर मेप बहुत परकार की हो सकती है तो अपने को यह किस परकार से पता करना है कि उसको मलेरिया हो रहा है या फिर कोई दूसरी फियूर हो रही है तो इस परकार की पता करने के लिए अपने क पता लगाएंगी कि उसको किस परकार की फिवा रहे तो यह पांच परकार की चीजें होती हैं जो एक किसी भी डिजीज किया फिर किसी भी सेल की पेथोलोजी को समझने में जरूरी होती है जी हाँ आज अपने इतनी ही बाते करते हैं नेक्स वीडियो में आपने देखेंगे की की सेल्लूरल एरेप्टेशन किस परकार से होते हैं और और कॉन-कॉन से होते हैं स्ल्लूर एइप्टेशन इन सब की बाते करेंगे gT пс deze आपको जल्दी इसकी डिसक्रिप्शन में अविलेबल हो जाएंगे आप जूरूरल देखेग दिकत आती है आप ग्रूप में क्योंसी कर सकते हैं पूछ सकते हैं और वैसे भी आप जरूर कोई आपको सारी प्रोलोम को सोल की जाएंगे और आप इसे चैनल से जूड़े रही है थोड़े लोगों को भी जोड़े ताकि आपको ज्यादा डिसकेशन करने का मोगा मिलेंगी ज्यादा रोग रहेंगे ज्यादा क्योंस आएंगे ज्यादा आपके दिमाग से ज्यादा जो है वो निकलेगा मेटेरियल तो आपको ज्यादा समझने आएगा जी हां ओके धन्यवाद